तो ये किसानों की शहादत को देखते हुए श्रद्धांजलि देने के लिए कर्पूरी ठाकुर की प्रतिमा के नीचे राजद के विधायकों ने मौन रखा है और सरकार से मांग की है कि हमारी जो मांगे हैं उन पर सरकार का जवाब देना पड़ेगा। बजट सत्र जरूर है, लेकिन हमारी अपनी जिम्मेदारी भी है जनता के प्रति, जो हमें जवाबदेही हमें जनता ने दी है उस उनके प्रश्नों को लेकर के हम सदन में उठाएंगे और अगर सरकार उनका जवाब नहीं देगी तो सदन नहीं चलने देंगी, ये तक कहा है राजद विधायकों ने।
आदर्श को मानने वाले लोग, तथाकथित लोग आज सरकार में बने हुए हैं और ये किसान विरोधी, बेरोजगार विरोधी, नौजवान विरोधी और रोज अपराध का ग्राफ बढ़ता चला जा रहा है। रोज लूट हत्याएं हो रही है, बलात्कार हो रहे हैं, लेकिन सरकार हाथ पर हाथ धर कर बैठी है। हम मांग करते हैं कि उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। अगर इस बार कार्रवाई नहीं होगी, हम लोग मांग करेंगे तो सदन नहीं चलने देंगे। अगर शांतिपूर्वक चलाना है तो हमारी जो मांगे हैं, जो इसके लिए हम लोग चुन कर आए हैं, प्रतिनिधि बनकर आए हैं जनता का, जनता की समस्याओं को उठाएंगे। आप गंभीरतापूर्वक उसका सोचकर उत्तर दीजिए, कार्रवाई कीजिए, और नहीं तो सदन नहीं चले।
बजट सत्र है लेकिन सर बजट बजट की बात होगी ना, बजट
नहीं, सबकी बात होगी। हम जनता के प्रतिनिधि हैं और जनता की जन समस्याओं को लेकर यहाँ सदन में हम लोग आए हैं और रखेंगे। सब लोग अपनी अपनी बातों को रखेंगे। बिहार जिस तरह से अपराध के जगत में चला गया है, लूट के, हत्या के, रोज भ्रष्टाचार हो रहा है और कोई जगह, कोई महकमा, चाहे वो थानेदार हो, बीडीओ हो, सीओ हो, चाहे बड़े अफसर है, कलेक्टर हो, सब बिना रिश्वत का कहीं कोई काम नहीं हो पा रहा है। था ना था भी ना भी पैसा दे दिया तो था, नहीं था और नहीं पैसा दिया तो था, उसी को थाना कहते हैं। ये थाना नहीं, जुल्म का कारखाना हो गया है। ये कर्पूरी जी का कहना है, ये थाना नहीं, ये जुल्म का कारखाना है। जो था भी ना भी, जो पैसा देता है वो नहीं, और जो नहीं देता है उसको था।
सहयोगी अशोक के साथ पटना से ईटीवी भारत के लिए अमित वर्मा।